Hello dosto, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके भी मोबाइल में double tap लग गया है तो कैसे आप इसे हटा सकते हो। कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको दिखाता हूं। तो अभी अगर मैं किसी भी ऐप पे क्लिक करता हूं
Play Store. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. You swipe up then right to view.
तो हम अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को ओपन करना चाहते हैं तो ओपन ही नहीं हो रहा है। मैं कई बार क्लिक करता हूं तब वो ऐप ओपन होता है, अदरवाइज ऐसे वो ओपन ही नहीं होता है। कुल मिला के double tap हमारे फ़ोन में लग गया है, इससे हमारे फ़ोन का टच भी सही से काम नहीं कर रहा है। दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं ये प्रॉब्लम क्यों आती है। तो देखो दोस्तों, सभी मोबाइल में एक talk back नेम से एक सेटिंग्स होती है। अगर वो सेटिंग्स गलती से भी ऑन हो जाती है तो ये double tap हमारे फ़ोन में लग जाता है और हमारा फ़ोन सही से काम नहीं करता है। ओके, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस talk back mod को यानी कि आप इस डुअल टैप को कैसे हटा सकते हो। दोस्तों आप किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हो, ओप्पो, वीवो, रेडमी, सैमसंग, सभी में इसी तरीके से आप डुअल टैप को हटा सकते हो। तो कैसे हटाना है आइए video में देख लेते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया है, video को लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए फिर video को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम चलेंगे अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। तो अब हमारे फ़ोन में ऐप भी नहीं ओपन हो रहे हैं, है ना, सही से टच भी नहीं चल रहा है इसकी वजह से। तो सेटिंग्स में चलने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको डुअल उंगली का इस्तेमाल करना पड़ेगा, यानी आपको डुअल टैप करना पड़ेगा। बेसिकली ये डुअल टैप इनेबल हुआ है तो डुअल टैप से नहीं ये टच काम करेगा, ओके, सही से। तो आपको करना क्या है, आपको ऐसे प्रेस करके सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन कर लेना। अगर आपके में ऐसे आता है तो आप ऐसे ऐसे करके डुअल उंगली से ऐसे प्रेस करो, डुअल उंगली से आपके फ़ोन का टच चलने लगेगा। तो आपको सबसे पहले सेटिंग में आ जाना है। तो अभी दोस्तों ये सेटिंग ऐप है, ओके, तो अभी आप ऐसे सेटिंग पे क्लिक करिएगा दो तीन बार, सेटिंग्स ओपन हो जाएगी, राइट। तो अब आपको सेटिंग्स में आपको नीचे चले आना है, धीरे धीरे करके आपको सेटिंग्स में नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स मिल जाएगी एडिशनल सेटिंग्स नेम के, ओके। तो आप यहाँ पे सेटिंग्स में ढूंढ लेंगे, कहीं ना कहीं पे आपको एडिशनल सेटिंग्स के नेम से आपको ये सेटिंग्स मिल जाएगी। तो आप इस पे ऐसे दो तीन बार टाइप करेंगे या फिर दो उंगली से ऐसे टाइप करेंगे, ओपन हो जाएगी। अभी एडिशनल सेटिंग्स में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। अभी मैं बैक आता हूँ तो कहीं कहीं गलत भी यहाँ पे हो जाता है क्योंकि वो डुअल टैप चालू है इसलिए। तो आपको आसानी से आना है, राइट, ओके। तो अभी आपको एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। उसके बाद में आपको डुअल अंगुली से प्रेस करते हुए आपको यहाँ पे दोस्तों नीचे आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा।
इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी के नेम से, ये आप देख सकते हो। आप नीचे आएंगे आपको मिल जाएगा। तो अभी आप इस पर double tap करेंगे और इसको ओपन कर लेंगे और जैसे आप एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करते हो ये सेटिंग्स ओपन हो जाएगी,
ओपन हो जाएगा। तो अभी दोस्तों नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा talk back का, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि talk back setting on होती है तभी double tap हमारे फ़ोन में लग जाता है और हमारे फ़ोन में प्रॉब्लम आ जाती है। ओके, तो अब आपको यहाँ पे talk back पे ऐसे दो उंगली से प्रेस करना है। प्रेस करते ही यहाँ पे दोस्तों आपको talk back का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अभी आपको इसको सिंपल बंद कर देना है। ऐसे आप प्रेस करेंगे दो उंगली से या फिर ऐसे दो तीन बार प्रेस करेंगे, ये बंद हो जाएगा। उसके बाद में आप यहाँ पे टर्न ऑफ पे क्लिक करेंगे तो अभी दोस्तों talk back बंद हो चुका है और डुअल टैप हमारे फ़ोन से हट चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, अब मैं सिंपल यहाँ से बैक आता हूँ। अब गाइस आप देख सकते हो हमारे फ़ोन से डुअल टैप मोड हट चुका है। अब हमारा फ़ोन बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस प्रकार से अगर आपके भी मोबाइल में dual tap talk back service अगर आपके फ़ोन में एक्टिवेट हो चुकी है तो उसे आप बड़ी ही आसानी से बंद कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस video को यहीं पे एंड करते हैं और अगर आपको ये video पसंद आई हो और इस video से आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो गई हो तो video को लाइक करिएगा और साथ ही साथ अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो, अगर आप ऐसे ही video सबसे पहले देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए video को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।